अभी तक के लेक्चर्स में हमने Resonance के बारे में स्टडी करी, हमने ये समझा कि Resonance क्या होता है, किसी मॉलिक्यूल के अंदर Resonance क्यों होता है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि मॉलिक्यूल को देख के अब हम ये कमेंट कर सकते हैं कि हाँ, इस वाले मॉलिक्यूल के अंदर Resonance पॉसिबल है, और अगर इस वाले मॉलिक्यूल के अंदर Resonance पॉसिबल है तो हम उसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बेसिक रूप से ड्रॉ कर सकते हैं। हमने इस सब, इन सब चीज़ों को बहुत ज़्यादा डिटेल में स्टडी करी है लास्ट के कपल ऑफ लेक्चर्स में, और अगर आपने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो आई विल सजेस्ट कि आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लो, मैं इस पूरे सीरीज़ का जो प्लेलिस्ट है उसको वहाँ पे टैग कर दूंगा, रख दूंगा, और उसको आप वन बाय वन करके समझ सकते हो, सीख सकते हो। वहाँ पे हमने बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल लिया है, मुझे लगता है थर्टी प्लस एग्जाम्पल हमने लिया है, जहाँ पे हमने बताया है कि कोई मॉलिक्यूल जो है उसमें Resonance है या नहीं, और अगर है तो उसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमें ड्रॉ करना आना चाहिए, कैसे करना है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ड्रॉ, इसके बारे में हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में बात करी है। तो यहाँ पे क्या है ना यार, इस वाले लेक्चर में हम Characteristics of Resonance के बारे में बात करेंगे। तो मेजरली दो कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे हम बात करेंगे। जो पहला है वो क्या कहता है, देखते हैं। In resonating structures we are only allowed to move pi electrons. जो पाई इलेक्ट्रॉन्स होता है ना, क्या होता है पाई इलेक्ट्रॉन्स? अगेन अगर आप पूरा सीरीज को फॉलो कर रहे हो ना तो आपको ये चीज बताने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत नहीं है। ये जो एक सिंगल बॉन्ड होता है ना उसको सिग्मा बोलते हैं, और जो डबल दू-, दूसरा एक बॉन्ड है, डबल दो बॉन्ड अगर है तो एक सिग्मा हो जाएगा और दूसरा क्या होगा पाई। सिमिलरली एक सिग्मा हो जाएगा, दूसरा क्या होगा पाई। तो ये क्या बोल रहा है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स क्या बोल रहा है, पॉइंट क्या बोल रहा है कि in resonating structures we are only allowed to move pi electrons. जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है ना उसी को हम मूव करवा सकते हैं, ठीक है, but the position of atom और the group of atom remains same. Position को चेंज नहीं कर सकते अपन। क्या कहने का मतलब, पोजीशन चेंज करने का क्या मतलब है? देखो यार क्या कर सकते हैं, ये और ये जो है ना आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, क्योंकि यहाँ पे हमने पाई इलेक्ट्रॉन्स को, पाई बॉन्ड को यहाँ पे मूव करवा दिया है, इस पाई इलेक्ट्रॉन को आगे करवा दिया, इसको आगे करवा दिया। तो आप देख पा, देख पा रहे होगे कि पहले यहाँ पे डबल बॉन्ड नहीं था, अब यहाँ पे आ गया, मतलब इस पाई बॉन्ड को हमने आगे करवाया है। और ये कैसे हो रहा है, अगेन लास्ट के लेक्चर्स में हमने डिटेल में बात करी है। इस वाले में हमने पोजीशन को चेंज कर दिया है। कैसे पोजीशन को चेंज किया है देखते हैं यार। इस चीज को अचीव करने के लिए ना हम एक स्टेप से ऐसे ऐसे गए होंगे। कैसे गए होंगे, तो बेसिक रूप से ये डबल बॉन्ड यहाँ पे है, ये इसके साथ सिंगल बॉन्ड में है, और पहले ये रहा होगा, क्या क्या रहा होगा पहले, पहले ऐसा रहा होगा, ये नहीं रहा होगा, ये चीज पहले नहीं रहा होगा, पहले ऐसा रहा होगा, तो ये वाला मॉलिक्यूल बन गया, राइट। ये जो मॉलिक्यूल है ऐसा है, ये अगर नहीं है तो अब हम क्या कर रहे हैं ना, हम बोल रहे हैं कि ठीक है यार, इस बॉन्ड को ना, इस बॉन्ड को ना तोड़ दो, इस बॉन्ड को हटा के और इससे ऐसे जुड़ जाओ। वो बेसिक रूप से कैसा आ जाएगा हमारे पास, इस बॉन्ड को अगर हम तोड़ के ऐसे जुड़ जाएंगे तो ऐसा आ जाएगा। तो ये ऐसा अलाउड नहीं है कि इससे तोड़ के इससे बना लो और फिर एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना दो, ऐसा नहीं अलाउड है। स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, जो एटम का पोजीशन है वो चेंज हो गया, ये चीज़ अलाउड नहीं है। यहाँ पे लीनियर स्ट्रक्चर का था और यहाँ पे एक साइक्लिक स्ट्रक्चर डेवलप हो गया है, ये अलाउड नहीं है, तो हमें इस बात का ध्यान रखना है।
तो अगेन मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूँ इस चीज़ को कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जब भी हम ड्रॉ करते हैं तो हमें ध्यान रखना है कि केवल हम पाई इलेक्ट्रॉन्स को मूव करवाएं, हम, हमें अलाउड नहीं है, रूल ये नहीं कहता कि तुम जो एटम है या ग्रुप ऑफ एटम है उसको तुम मूव करवा दो, no, this is not allowed, this is bad, this is like, ये अगर ऐसा अगर आप कर देते हो कभी तो ये एक ब्लंडर है। एग्जाम में अगर बोर्ड्स के एग्जाम में अगर आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने के लिए दे दिया और आपने एक ऐसा कुछ बना दिया, पोजीशन चेंज कर दी, तो जीरो नंबर दे देगा वो बंदा। भले ही अगर इसका पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रहा है और उसमें से दो ही बनाया, एक आध नंबर दे दे, लेकिन अगर आपने पोजीशन चेंज कर दिया तो ये वायलेशन है, रूल का वायलेशन है, तो ये जीरो नंबर मिलेगा। तो बेसिक रूप से हमें ध्यान रखना है कि हम जो पोजीशनिंग है ना उसको चेंज ना कर दें, पोजीशन सेम रहेगा, अब इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है इधर उधर, ये चीज़ हम कर सकते हैं, विच इज अलाउड, ठीक है। अगला, अगला जो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको क्विकली देखते हैं यार। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स क्या कहता है, in resonating structures number of paired और unpaired electron remain same, and also मैंने यहाँ पे ऐड किया है कि ओवरऑल न्यूट्रलिटी जो है ना वो मेंटेन्ड रहेगा। क्या कहने का मतलब है ये, इस, इस लाइन को तो मैंने मल्टीपल टाइम्स रिपीट किया है during the course when we were learning about how to draw resonating structures, फिर भी मैं यहाँ पे एक बार इस एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो इन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, तो ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में है, राइट। हाँ, number of paired and paired electrons remain same. Basic रूप से ये चीज अप्लाई होगा, जो चीज number of paired and unpaired electron के लिए मैं बोल रहा हूँ ना, वही चीज होगा चार्ज के लिए। तो टोटल जो चार्ज होगा ना वो कंजर्व रहेगा किसी भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के अंदर। अगर दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है तो इन दोनों के बीच जो चार्ज है वो बेसिक रूप से सेम रहेगा। अगर इस पे एक निगेटिव चार्ज है तो इस पे भी एक ही होना चाहिए, चाहे हम जो भी करें, हम इलेक्ट्रॉन का किधर से भी किधर मूव करवाए तो उधर वैसा ही होना चाहिए। अगर ये न्यूट्रल है तो ये भी न्यूट्रल होना चाहिए, ये बात हमें समझ में आनी चाहिए। और इसका एग्जाम्पल हमने बहुत सारा लिया है इन प्रीवियस लेक्चर्स। यहाँ पे हम क्या करते हैं ना, अनपेयर्ड और पेयर्ड इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं। तो देखो यार यहाँ पे जो है ना, अगेन अगर हम देख पाएंगे तो ये डबल बॉन्ड, यहाँ पे एक सिंगल और यहाँ पे एक फ्री रेडिकल, ये दोनों आपस में Resonance में है। कैसे मुझे मालूम, बस रूल्स यही कहता है कि अगर एक बीच में गैप हो और कंजुगेशन में हो तो ये Resonance में है, और अगर ये Resonance में है तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसे बन जाएगा। कैसे, ये इधर जंप करेगा और ये चीज़ जो है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा इस तरीके से। और अगेन हमने डिटेल में बात करी है तो again you should go and watch. तो ये दोनों आपस में बेसिक रूप से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं। नाउ अब मैं क्या करूंगा ना, मैं बोलूंगा कि यार ये जो बॉन्ड है ना इन दोनों के बीच, इसको तोड़ दो और एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दो, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दो और एक इलेक्ट्रॉन जो है ना वो इसको मिल जाएगा ऐसे। ये इसके पास ऑलरेडी एक लोन पेयर है, राइट, इसके पास ऑलरेडी एक लोन पेयर है, तो हम बोलेंगे कि इसको तुम ब्रेक कर दो, तोड़ दो और एक एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दो, एक इसको दे दो, एक इसको दे देते हैं। तो क्या ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में है? नहीं, ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में नहीं है। We are not allowed to manipulate. Basic रूप से नंबर ऑफ जो भी, जो भी, अ, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का जो नंबर है वो सेम रहेगा। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे अन, जो हमारा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, जो हम फ्री रेडिकल इलेक्ट्रॉन है वो एक है और इसमें तीन हो गया, नॉट पॉसिबल। हम्म, यहाँ पे देखेंगे एक ही है क्या, हाँ एक ही है, ये पॉसिबल है, ये सही, ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ये बंदा इसके साथ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में नहीं है। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है, दो, आई मीन दो most important characteristics of resonance है, जो कि कभी भी हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करते हैं ना तो हमें पता होना चाहिए कि हम जो ड्रॉ कर रहे हैं वो सही है नहीं है। तो एक वैलिडेशन की तरह हम यूज कर सकते हैं इसका कि अगर इस तरीके, अगर टोटल, अगर मान लो कि इसका हम बना रहे हैं और हमारे पास कुछ इस तरीके का आ गया है जिसमें कि लोन जो हमारा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है एक ही था पहले वाले मॉलिक्यूल में और बाद में चार पाँच हो गया ऐसे, तो हम बोलेंगे कि पक्का हमने कुछ गलती करी है, ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, ये कंस्ट्रेंट वायलेशन है। अगेन यहाँ भी वही होगा कि अगर आपने ऐसा कुछ बना दिया तो जीरो मार्क्स मिल जाएगा सीधे सीधे, और इस तरीके से बनाया और अगर तीन चार पॉसिबल है, एक दो भी बनाया तो लोग मार्क्स दे देते हैं। तो मोटे-मोटे तौर पे अगर मैं बात करूँ तो ये जो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट, अ, जो हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स है Resonance का, ये चीज़ हमें हमेशा ध्यान में रखना है जब हम क्या बना रहे होंगे, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को ड्रॉ कर रहे होंगे। तो, तो अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि उन्हें भी कुछ सीखने को मिले। Thank you for watching this lecture.